हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास शाक्या और आज है 3 मई और 3 मई के कुछ Current Affairs के टॉपिक्स मैं आपके सामने लेके आया हूँ। सबसे पहले बात करते हैं Core Sectors के बारे में। Core Sectors होता क्या है, ये इकोनॉमी से रिलेटेड टॉपिक है और इससे क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन कौन से सेक्टर्स Core Sector के अंतर्गत आते हैं। तो इसको आपको नाम याद रखने से पहले कि कौन कौन से सेक्टर Core Sector के अंतर्गत आते हैं, पहले उसका पर्पज आप समझ लीजिए कि होता क्या है, उसका मतलब क्या होता है Core Sector का। Core Sector का मतलब होता है वो सेक्टर्स, वो उद्योग जिनके बिना बाकी दूसरा कोई उद्योग नहीं चल पाएगा। जैसे अगर मुझे कोई कंपनी खोलनी है जहाँ पे सॉफ्टवेयर बनाने का काम होता हो, जहाँ पे हम कंप्यूटर पे काम करते हों, तो वो काम कब हो पाएगा? जब हमारी कंपनी में बिजली आए, जब हमारी कंपनी में जो है ये पूरा का पूरा कंपनी का पूरा जो एरिया है वहाँ पे हम कंपनी के लिए पूरा एक बिल्डिंग तैयार करें, ठीक है। अगर बिल्डिंग तैयार करते हैं तो उसमें लोहा लगेगा, स्टील लगेगी, बिजली के तार लगेंगे, सारी चीज़ें उसमें लगेंगी, ठीक है। उसके अलावा उसकी जो है ढलाई होगी, पुताई होगी, रंगाई होगी, उसमें सीमेंट इस्तेमाल होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो कि किसी भी दूसरे उद्योग को चलाने के लिए आवश्यक होती हैं, मतलब जिनके बिना कोई दूसरा उद्योग नहीं चल पाएगा, उन सेक्टर्स के उद्योगों को हम क्या कहते हैं? Core Sector के उद्योग कहते हैं। जैसे कोयला, बिजली बनती है, क्रूड ऑयल, कच्चा तेल। अगर आप सामान बना भी लोगे एक जगह से दूसरी जगह कैसे भेजोगे? गाड़ियां चाहिए, गाड़ियों को तेल चाहिए। इसी क्रूड ऑयल यानी इसी कच्चे तेल से पेट्रोल और डीजल निकाला जाता है। फिर तीसरा आता है नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस, ये भी ऊर्जा का साधन है, प्राकृतिक गैस भी, ठीक है। रिफाइनरी प्रोडक्ट्स, कोलतार, ये रिफाइनरी प्रोडक्ट्स है। रिफाइनरी में यही क्रूड ऑयल जो है ना रिफाइनरी में जाता है, वहीं पे इसको सही करके पेट्रोल और डीजल उससे बनाया जाता है, ठीक है। लेकिन जब डीजल और पेट्रोल उससे बनाया जाता है रिफाइनरी प्रोडक्ट्स, जब आप रिफाइनरी में ले जाते हो और वहाँ पे डीजल और पेट्रोल निकालते हो इस कच्चे तेल से, तो डीजल और पेट्रोल के अलावा कुछ उसके बाई प्रोडक्ट्स यानी कुछ उप उत्पाद भी बनते हैं, अलग से और भी चीज़ें निकल के आती हैं, जैसे आपकी विक्स हो गई, मोम हो गई, कोलतार हो गया, जो कि सड़क बनाने में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स ये भी आप याद रखिएगा। तो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हो गया, उसके बाद हो गया फर्टिलाइजर, ठीक है। अगर कृषि उत्पाद की बात हम करें, बिना खाने पीने के क्या चलेगा, तो फर्टिलाइजर्स के बिना, फर्टिलाइजर को हालांकि जो है रखना ऐसा लगता है कि हाँ ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लेकिन फर्टिलाइजर के बिना अनाज, आज की डेट में आप अच्छा अनाज पैदा करना है तो आपको फर्टिलाइजर का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो फर्टिलाइजर का यूज़ जो है हमारे यहाँ जो कृषि के लिए जो हरित क्रांति हुई थी उसके बाद से शुरू हुआ था, उसके बाद से हमारा प्रोडक्शन बढ़ा, इसलिए फर्टिलाइजर्स को भी हमें Core Sector में डालना पड़ता है, Core Sector में इसको भी गिना जाता है, ठीक है। उसका अगला है स्टील। स्टील आप जानते ही हो, इससे सारी बिल्डिंगें सब में इस्तेमाल होता है, ठीक है। बाकी और चीज़ों में भी लगता है, बड़ी बड़ी जो मशीनरी बनती है वो स्टील की होती है, बड़ी बड़ी मशीनें आती हैं, टरबाइन वगैरह वहाँ भी स्टील की बनी हुई होती हैं वो, ठीक है। आगे है सीमेंट, बताया ही मैंने कि सीमेंट के बिना आप अपने घरों को या अपनी बिल्डिंगों को कैसे बनाओगे, कैसे उसकी ढलाई वलाई करोगे, हाँ। तो ये सारी चीज़ें आ गई। इलेक्ट्रिसिटी सोचने की जरूरत ही नहीं है, बिना बिजली के कुछ नहीं चलेगा। तो ऐसे वो सभी क्षेत्र जिसके बिना दूसरे क्षेत्रों के उद्योग, चाहे वो सॉफ्टवेयर हो, चाहे वो गाड़ी बनाने वाले हों, चाहे कोई भी हो, किसी भी तरह का उद्योग हो, वो सारे काम तब तक नहीं हो सकते जब तक कि ये उद्योग सही से ना चल रहे हों। अब ये न्यूज़ में क्यों है ये पूछा जाता है, लेकिन आप इसकी परिभाषा अगर समझ गए हो Core Sector की तो इसको रटने की जरूरत नहीं है। एक बार अगर आप देख लोगे ना तो ये अपने आप याद रहेगा। और ये क्वेश्चन बहुत आता है कि इनमें से कौन से उद्योग Core Sector से रिलेटेड हैं। Core Sector यानी आधारभूत संरचना के क्षेत्रों से रिलेटेड है, ठीक है। आधारभूत अवसंरचना उद्योग कौन से हैं, हिंदी में उसको ये कहते हैं। तो Core सेक्टर्स के उद्योग ये होते हैं, कोयला, क्रूड ऑयल और ये सारी चीजें। याद रखने की जरूरत है नहीं है, क्योंकि आपको समझ में आ गया कि हाँ ये उन क्षेत्रों में ये उद्योग आते हैं जो कि बाकी दूसरे उद्योगों को सहारा देते हैं, तो फिर आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, ये अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत तगड़ी गिरावट देखी गई है। बिजली में ऑब्वियसली बिजली में भी गिरावट आनी है, क्योंकि सारी बिल्डिंगें बंद हैं, सारे मॉल बंद हैं, सारे जितनी यूनिट्स हैं, सारे कारखाने बंद हैं जो बिजली इस्तेमाल करते थे, तो बिजली का उत्पादन की ज़रूरत नहीं रह गई, ज़्यादा उत्पादन की ज़रूरत नहीं रह गई। तो जब ज़्यादा उत्पादन की ज़रूरत नहीं रहेगी तो ज़्यादा पैदा नहीं की जा रही है, इसलिए जो बिजली पैदा की जा रही है उसका ओवरऑल क्या दाम क्या है, घट गया है। केवल और केवल एक क्षेत्र ऐसा है, कोयला, जिसमें 0.4% की बढ़ोतरी हुई है। 0.4% की इसमें बढ़ोतरी हुई है, बहुत कम है। और इस महीने में यानी मई जाते जाते ये भी जीरो हो सकता है, हो जाए, ये भी नीचे हो सकता है, चली जाए, क्योंकि जरूरत नहीं है अभी। अगर बिजली नहीं बना रहे थे तो कोयले की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा कच्चा तेल आप जान ही रहे हो उसकी कीमत कितनी मार्केट में गिरी हुई है। तो इन सबको मिला करके इसकी जरा सी बढ़ोतरी और बाकी सबके बहुत गहरे गहरे जो है गड्ढे बने हुए हैं, बाकी सब बहुत गहरे में गए हैं, सब निगेटिव में गए हैं, सबकी ग्रोथ निगेटिव में हुई है, नकारात्मक रही है। मतलब पिछले साल जितने बराबर इन्होंने पैदा नहीं किया उससे नीचे चले गए हैं, ठीक है। जीरो का मतलब होता है, 0% ग्रोथ का मतलब होता है कि पिछले साल जितना ही है, प्रोडक्शन बढ़ा नहीं है। इससे आगे जाने का मतलब होता है, अगर इसके ऊपर जाता है तो इसका मतलब है कि पिछले साल जितना हम पैदा कर रहे थे उससे ज़्यादा इस बार पैदा हुआ है। और अगर इस बार हम जीरो, अगर हमारा ये कहा जाता है, जैसे कि इस बार कहा गया है कि 6.5% नीचे आया है, तो इसका मतलब ये है कि पिछले साल जितना पैदा कर रहे थे ना उतना तो पैदा कर ही नहीं रहे, बल्कि उससे भी 6.5% हम नीचे और आ गए हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ओवरऑल Core Sector में इतने परसेंट की गिरावट आई है। किस किस क्षेत्र में कितनी गिरावट आई है ये स्पेसिफिकली याद करने की, रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी ये टेम्परेरी है और ये बार बार बदलता रहेगा। हो सकता है और गिरावट आ जाए, हो सकता है कल को बढ़ जाए, क्योंकि ये कोरोना वायरस की वजह से आई हुई स्थिति है। इसलिए इसमें कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये जानने की जरूरत है कि Core Sector में कौन कौन से सेक्टर्स हैं। आपको ये भी समझने की जरूरत नहीं है कि ये क्यों नीचे गिरे हैं, ये बिल्कुल अपनी सामान्य तर्क शक्ति से आप जान सकते हैं कि भाई जब जरूरत नहीं है तो क्यों पैदा होंगी ये चीज़ें। फर्टिलाइजर्स में भी यही हाल हुआ है, कोल में भी यही हाल हुआ है, क्रूड ऑयल भी गिरा है, सारी चीज़ें प्रोडक्शन से बाहर चली गई हैं, बहुत कम प्रोडक्शन हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं Central Vista Project, इसके बारे में देखते हैं। इसको मैं हटा देता हूं।
Central Vista Project क्या है? दिल्ली में हमारी पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के आसपास और भी बहुत सी बिल्डिंग्स हैं जहाँ पे हमारे जो बड़े बड़े नेता हैं, बड़े बड़े मंत्रालयों के ऑफिस हैं, वो सब वहीं रहते हैं। ठीक है, एक नॉर्थ ब्लॉक है, एक साउथ ब्लॉक है। नॉर्थ ब्लॉक में जो है फाइनेंस से रिलेटेड काम होता है, जो साउथ ब्लॉक है वहाँ पे जो है फॉरेन मिनिस्ट्री से रिलेटेड काम होता है, फॉरेन अफेयर्स देखे जाते हैं। तो नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, ये इंडिया गेट के आगे जो सीधा रास्ता जाता है कुछ ऐसा है। इंडिया गेट अगर यहाँ है तो दिल्ली से एक सीधा, इंडिया गेट से सीधा एक रास्ता निकलता है। इस रास्ते को कहते हैं राजपथ। इस राजपथ के आखिरी में क्या है? राष्ट्रपति भवन है। ये इंडिया गेट है, इससे सीधा रास्ता जाता है, इसको हम कहते हैं राजपथ। राजपथ के अंत में राष्ट्रपति भवन है। यहाँ पे नॉर्थ ब्लॉक है, यहाँ पे साउथ ब्लॉक है। ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है। यहाँ पे फाइनेंस का काम होता है, यहाँ पे फॉरेन अफेयर्स का काम होता है। इसके अलावा यहाँ पे थोड़ी दूर और जा करके, दिख नहीं रहा होगा, इससे और ऊपर जा करके, इस राजपथ से अगर आप ऊपर जाओगे तो वहां पे पार्लियामेंट है। ठीक है, अब हुआ ये है कि कहा यह जा रहा है कि आने वाले समय में हमारा काम काफी बढ़ेगा और जो हमारा पार्लियामेंट है उसकी कैपेसिटी बढ़ेगी, उसमें काम करने वाले अधिकारियों की कैपेसिटी बढ़ेगी, उनकी गिनती में बढ़ोतरी होगी, जिसकी वजह से हमें नई पार्लियामेंट बिल्डिंग की ज़रूरत है और उसके अलावा इन सभी पुरानी बिल्डिंग्स को और एक्सपेंड करने की ज़रूरत है, इनमें सुधार करने की ज़रूरत है, इनमें एरिया बढ़ाने की ज़रूरत है। तो इस प्रोजेक्ट को, इसको करने के लिए 20,000 करोड़ रुपए इस समय आवंटित किए गए हैं। 20,000 करोड़ रुपए इस समय दिए गए हैं कि इस प्रोजेक्ट के लिए, किस प्रोजेक्ट के लिए? सेंट्रल विस्टा। ये जो एरिया है ना जिसमें आपका इंडिया गेट आता है, राजपथ आता है, फिर राष्ट्रपति भवन आता है, पार्लियामेंट है, बाकी बिल्डिंग्स हैं, इन सबको मिला करके क्या कहा जाता है? सेंट्रल विस्टा कहा जाता है इसको। सेंट्रल विस्टा उसी एरिया को कहते हैं जहां पे ये सारी बिल्डिंग्स लोकेटेड हैं। अब उस सेंट्रल विस्टा को सही करने की बात हो रही है कि उसमें हम कैपेसिटी बढ़ाएंगे, नई बिल्डिंग बढ़ाएंगे, तो उसके लिए एक प्रोजेक्ट जो शुरू किया गया है उसको कहा गया है सेंट्रल विस्टा, और उसके लिए 20,000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है सरकार ने। अब ये एग्जाम में सिर्फ पूछे जाने लायक यही है कि सेंट्रल विस्टा क्या है, इंटरव्यू में पूछा जा सकता है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है। उसके अलावा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी आ सकता है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है क्या और इसका रिलेशन किससे है, कितने करोड़ का आवंटन हुआ, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट याद रखिए। ठीक है, तो अभी ये रिटन एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी तो नहीं है, फिर भी आप इसे याद रख सकते हैं, क्योंकि अभी जबकि कोरोना वायरस की वजह से इतनी अर्थव्यवस्था की हालत ख़राब है, तो उस समय क्या इतने 20,000 करोड़ रुपए सरकार को लगाने चाहिए थे इस काम के लिए, अभी आवंटन करना चाहिए था या फिर इसे अभी रोक देना चाहिए था इस प्रोजेक्ट को कुछ समय के लिए, 1-2 साल के लिए। ठीक है, तो मैं नहीं कह रहा, ये बहस चल रही है, इस पे आपसे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि क्या इस समय ऐसा करना चाहिए था, आपको क्या लगता है, क्या इसका जो है फ़र्क बाकी लोगों पे नहीं पड़ेगा कि जहां जनता को ज़रूरत है इस समय कोरोना वायरस से बचाने की, वहां आप पैसों को यहाँ लगा रहे हैं। तो आप एक बार जा कर के ये देखिएगा कि ये जो 20,000 करोड़ रुपए है ये सरकार दे कहाँ से रही है। उसके बाद आपको क्वेश्चन और आंसर दोनों समझ में आएंगे कि ये कहाँ से दे रही है, और अगर वहाँ से दे रही है, क्योंकि दो तरीके के हमारे यहाँ कई तरीके के फंड होते हैं, ठीक है। एक कंसोलिडेटेड फंड होता है, एक कंटिजेंसी फंड होता है, और बाकी जितना पैसा सरकार लाती है अपने पास वो टैक्स से लाती है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स हर तरीके से लेती है। तो ये पैसा दे कहाँ से रही है, जहाँ से दे रही है क्या वहाँ से देना सही है, ये आप देखिएगा, किसी एडिटोरियल में मिलेगा या फिर आप पढ़ करके कहीं इसमें देखिए न्यूज़ आइटम्स में, या गूगल पे सर्च मारिए, आपको पता लग जाएगा कि ये कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो वहाँ जहाँ से आ रहा है वो सोर्स देख के आपको पता चलेगा कि हाँ ये कितना सही है या कितना वाजिब है कि इस समय हम पैसा वहाँ लगाएं, ठीक है। गलत सही कुछ नहीं है, सिर्फ आप जानकारी रखिए, सरकार का फैसला है, कुछ सोच समझ के लिया होगा, ठीक है। तीसरा है one nation one ration card. अभी आपको पता होगा कि हमारे हर स्टेट में क्या होता है कि एक राशन कार्ड बनता है गरीबी रेखा से रहने और नीचे रहने वाले लोगों के लिए, सभी के लिए, जितने भी अलग अलग तरीके के राशन कार्ड होते हैं वो सब के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। हर स्टेट में राशन कार्ड मिलते हैं, हर स्टेट का अपना एक जो है राशन कार्ड होता है हर आदमी के लिए। अगर मैं उत्तर प्रदेश में हूँ तो मेरे राशन कार्ड से मैं बिहार में जाकर के सामान नहीं ले सकता। लेकिन सरकार ने क्या किया, उन्होंने ये कहा कि जब हमारे लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जाते हैं, तो वहाँ पे जाने के बाद क्या पता चलता है कि क्योंकि वो दूसरे स्टेट के हैं और इस स्टेट में उनका नाम नहीं है, तो यहाँ से राशन कार्ड से वो कोई भी सामान नहीं ले सकते, उन्हें वहाँ का राशन कार्ड बनवाना पड़ेगा और दूसरे स्टेट का जहाँ से वो आए हैं वहाँ का राशन कार्ड ड्रॉप करना पड़ेगा, उनको छोड़ना पड़ेगा। सरकार ने ये कहा कि इस तरीके से अगर हम करेंगे तो बहुत से गरीब लोग, एक केस भी ऐसा आया था कि वो बंदा जो है इसलिए नहीं ले पाया क्योंकि वो दूसरे स्टेट से आया था और उस स्टेट में जो है उसको राशन नहीं दिया जा सकता था, तो वो भूख से ही उसके परिवार में जो है एक व्यक्ति की जान चली गई। तो इस वजह से इस तरह की स्कीम बनाई गई कि एक राशन कार्ड बनाओ पूरे भारत में, जो पूरे भारत में किसी भी स्टेट में एप्लीकेबल हो। अगर मैं अपने स्टेट से निकल के दूसरे स्टेट में जाता हूँ तो वहाँ पर भी मुझे उसी राशन कार्ड से राशन मिल जाए, ठीक है। तो ये one ration one ration card योजना यही है। जैसे हर एक आदमी की एक पहचान है आधार, उसी तरीके से हर आदमी को अन्न मिलने के लिए, अनाज मिलने के लिए एक ही राशन कार्ड पूरे देश में बने, ये योजना है, ठीक है। अभी इसमें 5 नए स्टेट शामिल हुए हैं। ये 5 नए स्टेट के नाम याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑन गोइंग प्रोसेस है, इसमें 5 स्टेट ऐड होते रहेंगे। अगर अभी जल्दी में कोई एग्जाम होने वाला होता है एक महीने में, 1.5 महीने में, तो उन 5 स्टेट्स के नाम इंपॉर्टेंट थे, लेकिन अभी कोई एग्जाम होगा नहीं।
अभी एक महीने तो आप भूल ही जाइए कि कोई एग्जाम होगा, इसलिए उन 5 स्टेट्स के नाम याद रखने की जरूरत नहीं है। 5 स्टेट्स ऐड हुए हैं, इतना काफ़ी है कि आपको पता है। मेन चीज़ वो ये है, one nation one ration card. इस पे बहुत से कई बार एग्जाम्स में एसे लिखने को भी आए हैं, कई बार इसके बारे में इंटरव्यूज में भी पूछा जाता है कि आपको क्या लगता है कि इससे काफ़ी फ़ायदा होगा, क्या आपको नहीं लगता कि इससे करप्शन बढ़ जाएगा। तो one nation one ration card को गूगल पे सर्च मारिए, अगर कोई संपादकीय मिलता है, कोई न्यूज़ मिलती है तो उसको एक बार देख जाइए, कुछ अगर उसमें नोट करने लायक दिखता है आपको तो नोट कर लीजिए। बाकी इसको थ्योरेटिकली जानना, अपनी समझ बनाना कि ये one nation one ration card क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है और इससे वाकई में कुछ फ़ायदा होगा या नहीं होगा, या इससे करप्शन बढ़ जाएगा, इन चीज़ों के बारे में सोचना ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए इससे रिलेटेड जो एडिटोरियल्स हैं उनको पढ़िए। एडिटोरियल्स यानी संपादकीय, जो आपके News Paper में संपादकीय आता है उसके बारे में पढ़िए, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस समय one nation one ration card की बहुत ज़बरदस्त तरीके से ज़रूरत आई पड़ी है कि अगर ये जल्दी से बना होता तो जो गरीब लोग हैं जो कहीं और रह रहे हैं, अभी इस समय विस्थापित हुए पड़े हैं, इस कोरोना वायरस के समय में वो one nation one ration card का अगर स्कीम के तहत उनका एक राशन कार्ड बना होता तो किसी भी स्टेट में होते उन्हें उस स्टेट से वापस अपने स्टेट में हो सकता है ना जाना पड़ता। खाद्यान्न की सुरक्षा सुनिश्चित की जाती पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है उसके तहत जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं जहाँ पे ये अन्न मिलता है वहाँ से ये लोग अनाज ले पाते, ठीक है। तो फायदे बहुत हैं अगर इस स्थिति को देखा जाए, लेकिन इसके नुकसान क्या है, दोनों पक्षों को देख करके आप अपनी तैयारी कीजिए, क्योंकि ये रिटन एग्जाम में आएगा, प्री एग्जाम में बहुत मुश्किल है इसके बारे में कुछ आना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कहीं नहीं आने वाले। One nation one ration card simple सी चीज़ है, अगर किसी ने एक बार पढ़ लिया तो परिभाषा तो उसे याद हो जाती है कि इसका क्या मतलब है, लेकिन रिटन एग्जाम में इसका महत्व है जहां पे आपको अपने विचार रखने पड़ेंगे। अब देखते हैं आखिरी आइटम है Kashmiri Kesar. कल मैंने बताया था कि 3 आइटम्स को जो है जीआई टैग मिला था, आज एक आइटम को और जीआई टैग मिलने की खबर आई है, वो है Kashmiri Kesar. केसर आपने देखा होगा गहरे लाल रंग का होता है केसर, और उसको दूध में डाल करके बच्चों को, या फिर काफ़ी महंगा होता है वो। केसर का दाम जो है 4 लाख रुपए किलो है इस समय केसर, 4 लाख 4.5 लाख के बीच में कहीं चल रही है केसर का दाम ये है। और केसर जो है ये कश्मीर वैली में यानी कश्मीर की घाटी में पैदा होती है। ये गहरे लाल रंग की होती है और ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक चीज़ होती है, ठीक है। तो ये बहुत महंगी बिकती है केसर। अगर आप खरीदने जाएंगे तो जरा सी केसर आपको जो है सैकड़ों हजारों रुपए में मिलती है, ठीक है। तो ये Kashmiri Kesar को जीआई टैग दिया गया है क्योंकि सीधी सी बात है, मिलना भी चाहिए, क्योंकि ये कश्मीर की ही विशेष उपज है, वहीं की पहचान है केसर जो है कश्मीर की, तो इसलिए उसको जीआई टैग मिल गया। एक चीज़ और इसमें याद रखने वाली है कि Kashmiri Kesar का रंग जो होता है गहरे लाल रंग का, वो किस कारण से इतना लाल होता है, तो उसका कारण होता है एक कलर एजेंट होता है जिसका नाम है क्रोसिन। क्रोसिन जो दवा खाते हो ना आप, उससे आप याद रखो ये क्रोसिन। इसका एक फॉर्मूला होता है, अगर आप देखोगे तो ये एक कार्बनिक कंपाउंड है, कार्बनिक जो यौगिक होते हैं वो होता है, उस कंपाउंड की वजह से इसका रंग लाल होता है, ठीक है। अब Kashmiri Kesar जो है वो 3 तरह की होती है, उन 3 तरह की केसर के नाम आप खोज करके कमेंट सेक्शन में डालिए। एक तरह का मैं नाम बता देता हूँ, उसका नाम है लच्छा केसर, ठीक है। तो वो केसर जो है होती है। उसके अलावा और भी केसर हैं 2 और प्रकार की, आप उनको नाम नोट करके अपने पास भी नोट कर लीजिए और जो ये कमेंट सेक्शन है इस वीडियो का उसमें भी डाल दीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही है, इतने ही टॉपिक हैं, चारों टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट हैं और आप इसको देखिए, बार बार रिवाइज कीजिए। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है समझने के बाद, तो रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप इसको समझिए, देखिए, एडिटोरियल ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए and you will be able to get जो कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए जो एग्जाम में लिखने लायक है वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए and have a nice day and bye bye.